बिस्मि निल्लाह राह्मान राहीम अस्लामलेकम स्टूदेंट्स नियुर मैंे योग वी थे और को ते ही QA जातनी एमने महीन परना है पेज नुमबर 86 और आज हमने परना है हाफ पास्ट हाफ पास्ट मीन अदा घंटा यानि clock के उपर half pass कैसे होता है वो हमने पढ़ना है यहाँ पर देखें When the minute hand points at 12 then it tells o clock time आपको पता है जब minute hand यानि जो longer वाला hand है जब वो 12 पर होता है तो हमारे पास time o clock में होता है यानि एक hour, एक घंटा हमारे पास complete हो जाता है When the minute hand covers half the clock and points at 6 then we say half pass पर होता है तो हमारे पास half pass हो जाता है यानि के अभी हमारे पास आदा गंटा गुज़र है half जो hour हो past हो जाता है यहाँ पर देखें Look at the given clock carefully इस clock की तरफ गौर से देखें यह वाला The minute hand is pointing at 6 जो हमारा minute hand है जो longer वाला hand है वो 6 के उपर है and the hour hand is between 5 and 6 और जो hour hand है जो shorter hand है वो 5 और 6 के center में है यहाँ पर देखें 5 और 6 के center में है The time shown on the clock is half past 5 तो यहाँ पर time क्या होगा half past 5 होगा यानि साड़े 5 हो जाए